उत्तर प्रदेश में जल्द होने जा रहे शहरी निकायों के इलेक्शन के जरिए सियासी पार्टियां डेढ़ साल बाद होने वाले लोकसभा चुनाव की अपनी तैयारियों को परखना चाहती हैं। यही वजह है कि वो इस इलेक्शन में कई तरह के प्रयोग कर रही हैं। मायावती की पार्टी बीएसपी द्वारा बाहुबली अतीक अहमद के परिवार को शामिल कराना और पत्नी शाइस्ता परवीन को प्रयागराज से मेयर का उम्मीदवार बनाए जाने का फैसला इसी प्रयोग का एक बड़ा हिस्सा है। दरअसल इस प्रयोग के जरिए मायावती की पार्टी बीएसपी उत्तर प्रदेश में दलित मुस्लिम गठजोड़ का एक बड़ा संदेश देना चाहती है। अतीक अहमद का परिवार पिछले साल सात सितंबर को असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ए I am I am में शामिल हुआ था। खुद ओवैसी ने अतीक के परिवार को अपनी पार्टी की सदस्यता दिलाई थी, लेकिन तीन महीने के बाद ही दूरियां इतनी बढ़ गईं कि अतीक का परिवार शांत होकर घर बैठ गया। विधानसभा चुनाव में भी प्रचार के लिए नहीं निकला। अतीक के परिवार ने अब नया सियासी ठिकाना तलाश लिया है। अतीक का परिवार जल्द ही न सिर्फ बहुजन समाज पार्टी में शामिल होने जा रहा है, बल्कि बाहुबली की पत्नी शाइस्ता परवीन प्रयागराज से बीएसपी के टिकट पर मेयर का चुनाव भी लड़ने जा रही हैं। बाहुबली अतीक अहमद को शिवपाल यादव का बेहद करीबी माना जाता है। शिवपाल यादव ने जिस दिन समाजवादी पार्टी में अपनी वापसी की, ठीक उसी वक्त अतीक अहमद के परिवार ने बीएसपी में शामिल होने का फैसला किया। ये महज संयोग भी हो सकता है या इसे इस तरह भी समझा जा सकता है कि शिवपाल यादव ने अखिलेश यादव की शर्तों पर समाजवादी पार्टी में वापसी की है। यानी शिवपाल यादव के ऐसे करीबी जिन्हें अखिलेश यादव पसंद नहीं करते हैं, वो अब भी समाजवादी पार्टी में एंट्री नहीं पा सकेंगे।
देखिए, ऐसा है कि अतीक जी को किसी न किसी पार्टी का राजनीतिक शरण चाहिए था। बहुत दिन से वो किसी पार्टी में विशेष तौर पे नहीं थे। बहुजन समाज पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है और उत्तर प्रदेश में उसके पास आधार है। और जहाँ तक अतीक अहमद का सवाल है, उनके शामिल होने से कौशाम्बी है, प्रतापगढ़ है, प्रयागराज है, फतेहपुर है, यहाँ के अल्पसंख्यकों में उनकी पकड़ है। इससे तो बहुजन समाज पार्टी को फायदा होगा। बहुजन समाज पार्टी का मेयर में या कहीं भी उसका बेस वोट है। अगर उनकी पत्नी शाइस्ता परवीन मेयर का चुनाव लड़ती हैं बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर और अकलियत समाज जो है उनके साथ आती है, तो वो मेन लड़ाई में आ जाएंगी, बहुजन समाज पार्टी का बेस वोट उनको मिल जाएगा। और अगर अकलियत समाज जिस तरीके से आज की तारीख में वो समाजवादी पार्टी से जुड़ा है, अगर उन्हीं से जुड़ा रहा तो बहुत फ़ायदा नहीं होने जा रहा है। लेकिन एक उनको राजनीतिक शरण चाहिए था और अगर बहुजन समाज पार्टी से आते हैं तो एक राजनीतिक शरण उनको मिलेगा। लगातार अगर आप इधर देख रहे हो तो मायावती अल्पसंख्यक समाज को अपने साथ जोड़ने में लगी हैं। उनका ये सोच है कि दलित और अल्पसंख्यक अगर एक हो जाएंगे बाईस परसेंट और पंद्रह परसेंट, तो लगभग ये जो है तीस परसेंट बत्तीस परसेंट वोट हो जाएगा और ये विधानसभा चुनाव जीत सकती हैं। तो भविष्य जो है वो बसपा का है, ये सोच के अतीक अहमद हो सकता है पार्टी में शामिल हो रहे हों। और बहन जी तो हमेशा प्रयोग करती रहती हैं और इसको भी हम एक प्रयोग के नाम पर ही समझ सकते हैं।
मतलब ये कहा जा सकता है कि मायावती का ये एक प्रयोग है दलित मुस्लिम गठजोड़ की, जो बात वो लंबे अरसे से कहते हैं।
देखिए, ये हमेशा से उनका एक वो रहा है, इन्होंने प्रयोग किया था पहले भी, दलित मुस्लिम गठजोड़ का प्रयोग किया था, मुसलमानों को सौ से ज़्यादा टिकट दिया था दो हज़ार सत्रह में, इसका आरोप लगा था। फिर उसके बाद दो हज़ार बाईस में उन्होंने सवर्ण और दलित का गठजोड़ का प्रयोग किया। अब फिर वो मुस्लिम और दलित गठजोड़ का प्रयोग कर रही हैं, तो ये प्रयोग कितना सफल होगा ये देखा जाएगा। वैसे भारतीय जनता पार्टी को भी मौका मिल जाएगा ध्रुवीकरण करने का, क्योंकि वो प्रचारित करेगी कि एक तरफ बाहुबली हैं, एक तरफ हम हैं, तो लेकिन लड़ाई भी आ सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं।
तो इसके सियासी मायने क्या निकलेंगे अगर हम दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र बात करें तो?
देखिए, दो हज़ार चौबीस में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ वोटों का ध्रुवीकरण है पचास प्रतिशत से ज़्यादा, तो ये बहुजन समाज पार्टी हो या समाजवादी पार्टी हो या कोई और हो, ये जब तक एक महागठबंधन टाइप गठबंधन नहीं बनाएंगे तब तक उत्तर प्रदेश में खाता खुल जाएगा, इस बात पर मुझे शंका है। तो इसलिए इसका कोई मायने नहीं होगा, खाली एक ही मायने होगा कि सपा भी कोई सीट नहीं जीतेगी और बसपा भी कोई सीट नहीं जीतेगी।
बसपा फायदा लेने की कोशिश में गठजोड़ कर रही, इस तरीके का प्रयोग कर रही है।
सर, प्रयोग कर रही है, लेकिन बेस वोट वोट और भाजपा की आक्रामक नीतियों को देखते हुए मैं जान रहा हूँ, देख रहा हूँ, नहीं हो पा रहा है।
तो ये बताइए कि अगर हम प्रयागराज में मेयर की सीट की बात करें तो अतीक अहमद की पत्नी लड़ने से बी एस पी के टिकट पर चुनाव दिलचस्प हो जाएगा सामने?
बिल्कुल बिल्कुल दिलचस्प हो जाएगा। अतीक अहमद की अगर पत्नी लड़ती हैं और अकलियत समाज की जो संख्या है लगभग दो लाख तिहत्तर चौहत्तर हज़ार संख्या है, अगर इनके साथ जुड़ जाता है और दलित समाज इनके साथ जुड़ जाता है तो ये फाइट में आ जाएंगी। बहुजन समाज पार्टी फाइट में आ जाएगी और उसकी लड़ाई सीधे भाजपा से हो जाएगी, समाजवादी पार्टी तीसरे नंबर की लड़ाई लड़ेगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो अभी तो सीधी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी में दिखाई दे रही है। अब बेस वोट बसपा का और अकलियत समाज जो यहाँ पर ज़्यादा है, शहर पश्चिमी में भी ज़्यादा है, दक्षिणी में भी ज़्यादा है, फूलपुर में भी ज़्यादा है, फाफामऊ में भी ज़्यादा है, करछना साइड में भी ज़्यादा है, अगर ये एक हो गए तो ये आ सकती हैं। लेकिन एक चुनाव उपचुनाव लड़े थे अतीक अहमद, पांच विधानसभा में केवल अड़तालीस हज़ार वोट पाए थे, और लेकिन तब वो किसी पार्टी से नहीं लड़े थे। और इस बार क्या है, बहुजन समाज पार्टी का बेस वोट है तो थोड़ा मोड़ा तो फायदा हो सकता है।
तो ये बताइए कि अगर अतीत की बातें करें हम, तो चाहे वो गेस्ट हाउस कांड रहा हो, चाहे राजू पाल की हत्या रही हो, तो माना यह जाए कि मायावती ने वो सारी बातें भुला दी हैं अब, इसीलिए क्या कहते हैं?
गेस्ट हाउस कांड, गेस्ट हाउस कांड इतना बड़ा कांड था, मायावती ने उसको भुला के समाजवादी पार्टी से गठबंधन किया दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा का, तो गेस्ट हाउस कांड कौन सा इतना बड़ा कांड था जिससे मायावती जो है वो कर सकती, इग्नोर कर सकती हैं। और सर देखिए, कानून अपना काम करेगा। उनके ज़माने में भी, मायावती के ज़माने में भी कानून अपना काम करता था। उनके तमाम विधायक और सांसद उनके घर से गिरफ्तार हो जाते थे। तो वो कानून अपना काम करेगा। जब तक किसी को सज़ा नहीं मिल जाती है तब तक सब लोग आरोपी हैं। ऐसे में इनका जो सियासी कदम है, इनको राजनीतिक शरण चाहिए था और वो इनको मिल गया है अगर वो जा रहे हैं तो, और ये इनको लॉन्ग टर्म में फायदा देगा, बशर्ते फिर ना बदल जाए।
तो एक अंतिम प्रश्न ये है कि अतीक अहमद को शिवपाल यादव का बड़ा करीबी माना जाता है।
हम्म
शिवपाल यादव फिर से सपा समाजवादी पार्टी में वापसी हो गई है और ठीक उसी मौके पर अतीक अहमद ने बसपा में शामिल होने का फैसला, ये महज संयोग है या कि ये मान लिया जाए कि शिवपाल यादव शर्तों के साथ, अखिलेश की शर्तों के साथ जो है वो सपा में शामिल हुए हैं?
देखिए, अखिलेश यादव जब समाजवादी पार्टी में ग्रो कर रहे थे तो उन्होंने बहुत बाहुबलियों को अपनी पार्टी में शामिल नहीं होने दिया था, नहीं होने दिया था। तो जाहिर सी बात है कि आज अगर शिवपाल जी आ गए हैं उनके साथ तो अतीक को पता है कि वो शामिल नहीं होने देंगे। और एक बार किसी मंच पे उनको धक्का देते हुए भी दिखाई दिया था। तो ऐसी कंडीशन में अतीक अहमद को किनारा कर लेना सपा से उनके हित में है, और हो सकता है वही सोच के उन्होंने जो है किनारा कर लिया हो।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।